मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है ये निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्वर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्गों चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्वर्ग के हो चाहे उच्च मद्यम्वर्ग के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड़ पक्के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है ये परीवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनानी की शक्क्यता संभावन नहीं होती है तो उन परिवारों के भी चिंटा करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दिये अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागों की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो उसको स्कूटर, कार के पैट्रोल, डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों, बीचते वर्षों में करोणों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए हैं लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने हैं इस सफस्ता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोण की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता विस्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टीम की जरूर्थ है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादे के बाद पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निबाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्ट्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रूरत से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डेवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है